असलामों अलाइकुम फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मै चैनल आज हम देखेंगे कि सपैता की दाल कैसे बनाते हैं यह हमारे यूपी की बहुत ही फेमस डिश है इसे हमारे यहां ठंडियों में काफी बनाय जाता है और यह काफी अच्छी लगती हैं खाने में तो आज मैं आप निकाल के बोल में ले ले लिया की एक दवां शल्कमिव YOUR फास वह गूयक्ताहे लीए और यहां की बॉल अफे नावरे पर हाल और बादान की दवांर मेर मिर्चय इस हमदर कर सकते ऐं में यहां तो जबनें शाय की ले बढ़ाए और यहां पर मैंने लिए हरह को खानान ऌस तेबल स्पून के करीब मैंने हरे रैसन को ले लिया है और यहां पर मैंने लिया है लाल मिर्च लाल मिर्च मैंने डी है तीन लाल मिर्च ली है इसका इस्तेमाल हम अपने तड़के में करेंगे और मैंने यहां पर लिया है नमक मैंने लिया है वन टेबल स्पून और यहां पर मैंने लिया हींग दो से तीन चुटकी बस हींग लेंगे हम और इसको भी तड़के में डालेंगे तो सबसे पहले हमने यहां पर अपने कुकर को चड़ा लिया है गैस पर अब हम इसमें बथुआ को डालेंगे और अब हम इसमें डालेंगे अपनी दाल को और अब हम इसमें डालेंगे अपनी हरी मिर्चो को हरी मिर्चो को मैंने बीच से कट कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे अपने लहसन को लहसन हमें हराई इस्तेमाल करना है और अब हम इसमें डालेंगे सोवा को और अब हम इसमें डालेंगे हमारे नमक को नमक मेंने लिया है 1 टेबल स्पून आप अपने टेस्ट के साथ से लें और अब हम इसमें डालेंगे पानी मैं एक गलास पानी डालूँगी क्योंकि जो बद हुआ है उससे भी पानी निकलता है इसलिए हमें जादा पानी नहीं टालना है एक गलास बहुत है और इसको इस तरीके से आप मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद हम इसको ढग देंगे और अब मैं इसको ढग दूँगी हमें इसको हाई फ्लेम पे रखना है और एक सीटी जब आ जाए उसके बाद हमें मीडियम कर देना है फ्लेम तो मैं इसको पहले हाई फ्लेम पे रखूँगी 12 मिनट हो गया है और अब मैं इन्हें खोल लूँगी और अब हमारे जो दाल है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से गल गई है मैंने इसे हाई फ्लेम पे रखा था जब इसमें एक सीटी आ गई तो उसके बाद मैंने कर दिया था फ्लेम को मीडियम और मीडियम फ्लेम पे मैं अगर अच्छी तरीके से हो गई है और अब मैं इसमें डाल जही हूं पानी दो गलस आपको जितना चाहिए अपने हिसाब से पानी डालले अगर अगर नहीं पसंदें जादा पतली तो जतना मैं डाल जहीं रहीं ये बिल्कुल परफेक्ट है और इसमें जब बॉयल आईग यह अच्छी तरीके से हो गई है तो अब हम चलते हैं अपने तडके की तरफ हम इसके लिए तरका थार करना है तो तडके के लिए तो पहले मैंने तेल ले ले लिए है 2 टेबलिस्पून, मैंने तरसो का तेल लिया है और अब मैं इसमे डालूंगी हींग, हींग को हमें 30 तो उसका चीटा आएगा आपके फेस पे और डाले के बाद मैं इसमें अपने तरके को लगा दी हूँ और अब आप देख सकते हैं हमारे जो दाले बिल्कुल अच्छे तरके जबन के तयार है तो अब हम इनको निकाल लेंगे मैंने अपनी दाल को निकाल लिया है और अब आप देख सकते हैं यह कितनी ज़ादा जबरदस दिख रही है यह बहुत ही ज़ादा टेस्टी लगती है खाने में आप इस रेस्पी को ज़रूर ट्रै कीज़ेगा अगर आपको इस रेस्पी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिये अल्लाहाद